दोस्तों, आप सभी Bollywood industry में Anna कहे जाने वाले अभिनेता सुनील शेट्टी को तो जरूर जानते ही होंगे, जिन्होंने इंडस्ट्री में धड़कन, मोहरा, फिर हेरा फेरी और दिलवाले जैसी कई सुपरहिट फिल्मों में अपना हर तरह का किरदार निभाकर काफी ज्यादा प्रसिद्धि हासिल की, जिस वजह से आज लाखों करोड़ों दर्शक इनकी हर एक फिल्म को देखना बेहद ही ज्यादा पसंद करते हैं। लेकिन दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जैसा कि इनकी हर एक फिल्म को देखना लाखों करोड़ों दर्शक बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, वो इनकी प्यारी सी बेटी Athiya Shetty भी इनकी फिल्म को देखना बहुत ही ज्यादा पसंद करती हैं। इनफैक्ट इनकी छह ऐसी फिल्में हैं जो अथिया को काफी ज्यादा पसंद है। तो इसलिए आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको सुनील शेट्टी की उन्हीं छह फिल्मों से रूबरू करवाने वाले हैं जिन्हें देखना बेहद ही ज्यादा पसंद करती हैं Athiya Shetty. तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन सी हैं वो फिल्में। नंबर 1 भाई। इस लिस्ट की पहली कड़ी में साल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई फिल्म भाई का नाम Shumaar है, जो कि एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई थी, जिसमें Kundan बने सुनील शेट्टी अपने छोटे भाई किशन के साथ गांव से शहर में आते हैं, जिसकी पढ़ाई के लिए वो दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन कुछ गुंडे उसके भाई को जान से मारने की कोशिश करते हैं, जिसे बचाने के लिए सुनील शेट्टी खुद भी गुंडे बन जाते हैं। बस यही थी इस फिल्म की कहानी जो इनकी बेटी को बहुत ज्यादा पसंद आई, जिसको देखना इनकी बेटी Athiya Shetty बहुत ही ज्यादा पसंद करती हैं। नंबर 2 गोपी किशन। चलिए बात करते हैं साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म गोपी किशन की, जिसमें सुनील शेट्टी के साथ करिश्मा कपूर और शिल्पा शिरोडकर बहुत ही अच्छी एक्टिंग करते नजर आए थे, जिसमें आपराधिक किशन पुलिसकर्मी गोपी का हमशक्ल होता है। तब उसे गोपी के बारे में पता चलता है, जिसके बाद वो उसका उपयोग करके खतरनाक गुंडों से अपने पिता राजेश्वर चौधरी को बचाने के लिए जाता है, जिसमें एक बेटे और बाप के रिश्ते को बहुत ही खूबसूरती के साथ पर्दे पर उतारा गया, जिस वजह से इस फिल्म को देखना बहुत ही ज्यादा पसंद करती हैं Athiya Shetty. Number 3 border. इस लिस्ट की तीसरी कड़ी में साल उन्नीस सौ सत्तानवे में आई फिल्म बॉर्डर का नाम Shumaar है, जिसमें सुनील शेट्टी कैप्टन भैरव सिंह अपने पूरे 120 समूह सैनिकों के साथ पूरी रात देश की रक्षा के लिए लड़ाई करते हैं, जिसमें वो देश की सेवा करते करते अपनी जान भी गंवा देते हैं, जिनके इसी अंदाज को देखकर इनकी बेटी Athiya Shetty फिल्म बॉर्डर को देखना बहुत ही ज्यादा पसंद करती है, क्योंकि वो अपने पिता की देश सेवा के लिए कुछ भी कर गुजरने की हिम्मत को देखकर बहुत ही ज्यादा खुश होती हैं, जिस वजह से वो अपने पिता की इस फिल्म को देखना बेहद ही ज्यादा पसंद करती हैं। नंबर 4 मोहरा। साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई मूवी मोहरा, जो कि एक सुपर डुपर हिट फिल्म साबित हुई थी और इसी मूवी में सुनील शेट्टी और रवीना टंडन के साथ अक्षय कुमार बहुत ही अच्छी एक्टिंग करते नजर आए थे और दर्शकों ने इनकी इसी केमिस्ट्री को बहुत ही ज्यादा पसंद भी किया था, क्योंकि इस फिल्म में विशाल बने सुनील शेट्टी की बहन के साथ कुछ गुंडे जबरदस्ती करते हैं, जिस वजह से सुनील शेट्टी उन गुंडों को जान से मार देते हैं। फिल्म का यही कॉन्सेप्ट था जो इनकी बेटी को बेहद ही ज्यादा पसंद आया और फिल्म में अपनी बहन के लिए हर किसी से लड़ने वाले भाई के रूप में इनके ऐसे अंदाज को देखकर इनकी बेटी Athiya Shetty को इनकी फिल्म बेहद पसंद है। नंबर 5 बलवान। अब बात करते हैं साल उन्नीस सौ बानवे में आई फिल्म बलवान के बारे में। आपको बता दें जिसमें Sunil Shetty और दिव्या भारती मुख्य किरदार के रूप में नजर आए थे, जिसमें Sunil Shetty बने अर्जुन एक बहुत ही ईमानदार पुलिस ऑफिसर होते हैं, जिनके परिवार को भाई नाम के एक गैंगस्टर जान से मार देते हैं, जिसका बदला लेने के लिए अर्जुन पुलिस की जेल से वापस आते हैं और उन सबको जान से मार देते हैं, जिसमें अपने परिवार के प्रति इतना प्यार और साहस देखकर इनकी बेटी Athiya Shetty अपने पिता की फिल्म बलवान को देखना बहुत ज्यादा पसंद करती हैं। नंबर 6 दिलवाले। इस लिस्ट की आखिरी कड़ी में साल उन्नीस सौ चौरानवे में आई फिल्म दिलवाले का नाम Shumaar है। आपको बता दें जिसमें इंस्पेक्टर विक्रम सिंह बने Sunil Shetty अपने दोस्त अरुण और सपना बने अजय देवगन और रवीना टंडन को मिलवाने के लिए मामा ठाकुर के गुंडों से लड़ते हैं, जिसके लिए उनके दोस्त को कुछ सालों के लिए पागल खाने में रहना पड़ता है, मगर उनकी मदद करके उन्हें इंसाफ दिलवाने में भी उनकी काफी सहायता करते हैं, जिसे देखकर इनकी बेटी Athiya Shetty अपने पिता की इस मूवी को बहुत ज्यादा पसंद करती है, क्योंकि वो अपने पिता के इस किरदार को बहुत ही ज्यादा पसंद करती है। इस वजह से वो दिलवाले मूवी को देखना बेहद ही पसंद करती हैं। तो दोस्तों, आपको Sunil Shetty की इन फिल्मों में से कौन सी फिल्म देखना बेहद ही पसंद है? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही Bollywood industry से जुड़ी ऐसी और तमाम खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।